पटना में घर से निकलने से पहले पहले मोटरसाइकिल वाले हेलमेट नहीं लगाते थे, लेकिन अब की स्थिति ऐसी हो गई है कि बिना दो हेलमेट लिए कोई अपने घर से निकलता नहीं है। इसका सारा श्रेय जाता है पटना के सड़कों के पोल पर लगे हुए उन सीसीटीवी कैमरे को, जो शाम तक आपके मोबाइल पर मैसेज भेज देते हैं कि भाई साहब आपका एक हजार का जुर्माना कट गया। खौफ इतना है कि पटना में कोई भी Traffic Rule को तोड़ने का हिम्मत नहीं कर पा रहा है। और इसी को लेकर एक नई खबर आई है। खबर यह है कि अब जब लाल बत्ती मोटरसाइकिल वाला क्रॉस करेगा तब वो एक हजार रुपया देगा, लेकिन अगर वही लाल बत्ती कार क्रॉस करेगा तब वो तीन हजार रुपया देगा। मतलब ये कि गाड़ी के साइज को देखकर अब चालान काटा जाएगा और मोटरसाइकिल वाला जितना चालान देगा लमसम उसका दुगना चालान देगा ट्रक वाला, और यही होता है कार के साथ भी। मिला जुलाकर अब गाड़ी जितनी बड़ी होगी चालान की रकम भी उतनी ही बड़ी होगी। और आप लोग इस बात को याद रख लीजिए, आप लोग इस बात को समझ लीजिए कि अगर आप लोग Traffic Rule फॉलो नहीं करेंगे तो महीने भर में आपके सैलरी के बराबर आपका चालान कटकर आ जाएगा और इसके लिए कोई पुलिस वाला आपके पास नहीं आएगा। ऑनलाइन ही चालान कटेगा, आप ऑनलाइन ही चालान भर देंगे और आपके पास मैसेज भी ऑनलाइन ही आएगा। अब चालान का खौफ क्या होता है जी आपको हम लिख कर समझा देते हैं। मान लीजिए कि ट्रैफिक जो लाइट होता है, रेड लाइट जो होता है, अगर आप उसको क्रॉस करते हैं तो एक मोटरसाइकिल वाला ट्रैफिक रेड लाइट को क्रॉस करने के लिए चालान देगा एक हजार रुपया। अब आ जाइए थ्री व्हीलर पर, मतलब कि ऑटो वाला अगर रेड लाइट क्रॉस करता है और ऑटो वाला क्रॉस करेगा तो उसको चालान देना होगा दो हजार रुपया। अब आ जाइए फोर व्हीलर पर, अगर कोई कार वाला चालान देता है तो वो तीन हजार रुपया देगा। अब आ जाइए मध्यम वाहन पर, मतलब कि जो चार चक्का पिकअप वगैरह होता है, जो माइल्ड होता है, अगर वो रेड लाइट क्रॉस करता है वो देगा चार हजार रुपया। अब आ जाइए ट्रक पर, अगर ट्रक रेड लाइट क्रॉस करता है तो वो देगा पांच हजार रुपया। मतलब गाड़ी के साइज से अब चालान का रकम तय होगा। मोटरसाइकिल वाला जिस रेड लाइट को क्रॉस करने के लिए एक हजार देगा, उसी रेड लाइट को क्रॉस करने के लिए ट्रक वाला देगा पांच हजार। और बात सिर्फ यहीं पर खत्म नहीं होती है। मान लीजिए कि आप गाड़ी तेज चला रहे हैं, जिसको कहते हैं अंग्रेजी में रैश ड्राइविंग। अगर आप रैश ड्राइविंग कर रहे हैं तो आपको देना होगा पांच हजार रुपया। इसके अलावा अगर आप गाड़ी चलाते चलाते मोबाइल पर बात कर रहे हैं तब आपको देना होगा फिर से पांच हजार रुपया। इसके अलावा मान लीजिए कि आप ट्रैफिक लाइट के अपोजिट चल रहे हैं, मतलब कि ट्रैफिक लाइट के उल्टा आप चलेंगे, तब आपके साथ भी यही होगा। मोटरसाइकिल वाला ट्रैफिक लाइट के उल्टा चलने में देगा एक हजार, थ्री व्हीलर देगा दो हजार, फोर व्हीलर देगा तीन हजार, मध्यम वाहन यानी कि पिकअप वगैरह देगा चार हजार और ट्रक वाले देंगे भाई साहब पांच हजार। मिला जुला कर जो लाइट है ट्रैफिक का उसको क्रॉस करना महंगा पड़ेगा। सबसे ज्यादा महंगा पड़ेगा ट्रक वालों को, उससे थोड़ा कम पड़ेगा पिकअप वालों को, और ऐसे ही ये मामला घटता और बढ़ता जाएगा।
पटना की स्थिति यह हो गई है कि कोई भी ट्रैफिक लाइट को क्रॉस नहीं कर रहा है। अगर रेड सिग्नल है तो लोग ना चाहकर भी रुक रहे हैं, क्योंकि इतना कैमरा लगा दिया गया है कि फोटो खींचकर शाम तक आपके मोबाइल पर चालान का मैसेज आ जाता है और कोई भी व्यक्ति हजार रुपया भी मतलब का देना क्यों चाहेगा। और अब नियम यह हो गया कि जितनी बड़ी गाड़ी उतना बड़ा चालान। मोटरसाइकिल के लिए एक हजार, ट्रक वालों के लिए पांच हजार, कार वालों के लिए तीन हजार। और ये अपने आप में बड़ी बात है और हमको लगता है कि ये ठीक बात भी है, क्योंकि जो लोग ट्रैफिक रूल्स का एक तरीके से अपमान करते थे, उसको फॉलो नहीं करते थे, इसका भाव नहीं देते थे, अब पैसा के डर से वो लोग भाव देंगे, क्योंकि जब जेब से पैसा जाएगा तो वो ना चाहते हुए भी चालान भर देंगे। आपकी क्या प्रतिक्रिया है इस पर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, फिर जल्दी किसी नई खबर के साथ मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।